तो बैस मैंने सर्वाफ कर रखें 1500 डेज इन माइनक्राफ्ट हाटकुर बट अभी तक मैंने अपने लिए कोई बड़िया सा घर नहीं बनाया है हम अलब एक तो बना रखा है लेकिन आज मैं बनाने वाला हूं जाइंट एमरेल्ड कासल इन माइनक्राफ्ट हाटकुर और एक दम फ्लैट भी है तो अपने कासल को बनाने के लिए लेटरली मुझे बहुत सारा सामान चाही है लेकिन जो सबसे में चाह सामन है वह एं एमरेल्ड के ब्लोक्स येलो वूल डीप्सलेड ब्लोक्स और फाइनली इस्प्रूस प्लैंग जो कि लिटरली मुझे बहुत जादा एफ करेना पड़ेगा तो चलो जल्दी से इसको complete कर लेता हूं सबसे पहले तो इस वाम को complete करने के लिए सबसे पहले मुझे जाना है इसके नेधर के अंदर नेधर के अंदर जाने के बाद पोड़ को तोड़ना है फिर जाना है नेधर रूफ पर और वहां पर वाले पोड़ल से ओवरवर्ड में और फिर मैं जिस भी पोड़ल से निकलोंगा उसके उपर 128 ब्लोक लगा के जाना है और फिर यहां पर बनाने एक कौन नेधर पोड़ल और फिर एक छोटा सा किलिंग चेमबर तो फाइनली मैंने बना दे पूरा बैड़ोमन फाइम अब चेस्ट मुझे थोड़ा सा एक को ना जिससे पिगलेंस आने लग जाएंगे यहां पर तो कैस्ट वाइनली देखो मेरे पीछी किते सारे पिगलेंस आ रखे हैं अभी तो इनके बैंड बजानी पड़ेगी तो चलो जल्दी से इनको माल देता हूँ अब जल्दी से चलता हूँ अपने रेड़ फार्म पर और फिर ओलता हूँ थोड़ी दे एक सेकंड मैं तो बूली गाता है इसके इंदर शेलकर बॉक्स नहीं है और बिना शेलकर बॉक्स के तो यह फार्म कुछी मिनेट में पूरा भल जाएगा मालब इसकी सारी चेस्ट से बल जाएंगी तो वह तो मैं लिटरली बिल्कुल नहीं चाहता तो अब जल्दी से लेकर आता हूँ थोड़ी से शेलकर शेल्स कितने शेल्स रखें अपने फार्म में ओ भाई यह फार्म भाई हमेशा बहुत अच्छे तरीके से काम कहता है तो इस पर एफ के खड़ा भी लेकिन इससे जिता भी एमरेट्स करने का काम है वह बहुत जादा सिंपल हो जाता है तो चलो अब जल्दी से सारी चेश्ट को बाद देता हूँ शिलकर बॉक्से से और हाँ गैज मैं यह बताना तो भूले गया था कि जो मेरा रेड़ फार्म होता रहता है और कुछ दिन पहले भी खराब हो आता लेकिन अभी मैंने शाह किया कि यह कासल बनाने लिए तो अभी तक मैंने इसको चेक नहीं गया कि यह वक करता भी है कि नहीं करता और इसी बा प्यारी सी लेंडिंग और रेड श्टार्ट होगी जब तक मैं ऊपर चल देता हूं और माना इस आर्मर स्टेंड को जिससे होता नहीं क्या होता है लेकिन कुछ सो होता ही होगा अब थोड़ा सा वेट करना है और और यह पिगलेंस क्यों कि देख सकते हो किता साथ आप बढ़ गया है तो खैस मुझे बहुत जाथा दुप के साथ किना पड़ रहा है कि एक फार्म काम करना बंद कर चुका है और लिटरेली मेरा बिलकुल भी मोन ने इस फार्म को सही करने का तो मैंने डिसाइड गया मैं बनाऊंगा एक झाल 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 यह रिप्ले मोड ने बहुत ज़्यादा गंदा वाला हग दी और तुम लोग देख सकते हैं यह क्या चला है स्क्रीन पर है लिटरली यह चीज पूरे टाइम लैस्प में चली और मैं विलेजर को जब लेकर आया था और यहां पर जब मैंने स्टोरी सिस्टम बनाया उसका एक भी मुवमेंट नहीं है रिप्ले मोड हमाईशा हग देता है अब जस मैं दुआ करूँगा कि यह कासल के टाइम पर ना हग पर जाना है और जैसे रेड हाफ हो यह मुझे हिट करने लग जाना है इस आर्मे स्टेंड को और अभी करना है थुड़ी दिर वेट तो क्वास फाइनल देख सकतो इस वाले रेड फार्म पर किते सारे मॉब जा रहे हैं और लगातार मलते जा रहे हैं जिनकी लूट जा रह लिटरी मैं तो छोड़ के चला गया था आदा एंड मूव्मेंट पर मीरा ध्यान गया वन्मा सही में मल जाता बाई बाल-बाल बचा मलने से मैं तो सही में सोच रहा था यहित बाव करना है थोड़ी देर वेट भाई यारी ये फिर से आगे क्या मैंने फार्म कहीं गलत कर दिया क्या भाई लिटरली ये मुझे मार डालेंगे बार बार परिशान करने आ रहे हैं ये लोग अब गैस मैं इस रेड फार्म के सारे टुटोरियल्स देखाया हूं जिससे मेरी कोई भी गलती नाव और वेक्स मुझे मारे ना तो मुझे करने यहां पर सेफ लेंडिंग और धीरे धीरे जाना इस आर्मेश्टेंड के पास और रेड बार के फुलने से पहले इसको एक खितमाल देता हूं और यह गाइफ हो गया बट रेड भार भी गाइफ हो गया और कोई भी प्लेजर ने के चलो फाइनली भाही प्ल तो गैस मैं पूर्ड दस मिनट से इस फाण पर एक रेफ कता लेकिन अभी एक भी वैक्स नहीं निकली है महला मैं एकदम सेफ हूं और इस फाण पर एफ के हो सकता हूं तो चलो जल्दी से ओल लेता हूं इस फार एफ के और देखते हैं कितने सारे में मिलते हैं हम इस बगर चेक कर लेते कितने emeralds मिले हमें, पर रखे है emeralds से, वाई यह वाला farm सही में बहुत ज़ादा अच्छे तरीके से काम कर रहा है, और पिछले वाले farm से भी अच्छे ज़ादा rates में हमको emeralds मिल ले हैं इस farm से, तो कि इस यहां से मुझे बहुत सारे emeralds तो मिल गए, बट एक बहुत बड़ी problem है, कि मेरे पास जित्ता भी खाना तो सारा खतम हो गया, और मेरा hunger बाल तुम लोगों को देखी रहा होगा, पूरा खतम है, और वैसे में ocean में से कुछ मसलियों मार के खा सकता हूं, बट अभी जित्ता बड़ा castle बनाने वाला हूं, तो अच्छा छोड़ी बनाने लगोंगा कि छोटी-छोटी मसलियों को मार के खाऊं, सही बात है न, तो मेरा main task है कि बिना मारे मुझे village पे जाना है, और वहां से खाना लेकर आना है, और हाँ मैं एक और problem बताना बूल गया, कि मैं bad woman के effect के साथ चला गया था अपनी वाले village में, तो अभी वहां प इससे पहले किसी village में जाके खाना ले पाऊंगा, यह तो भाई बहुत बड़ा question है, तो चलो सबसे पहले rocket के यूज करके इस वाले portal पर पहुंचता हूं, और अब यहां पर एक zombie और wandering trader क्या कर रहे है, लेकिन भाई यहां पर time waste निकलता है, जल्दी से निकलता हूं, और यह गया वहाल, another portal, अपने दोना हाद में मैंने portal भगल रखें, जिससे अगर मैं मर भी जाता हूं, महलब मरूँगा तो नहीं मान नहीं नहीं देंगे totem, तो बच सकता हूं इन totem से, चलो another portal भगल में parameter है, अब जल्दी से चलता हूं village के पास, और एक totem use हो गया भाई, यह उसको भाईगा देरा, चलो कोई बात नहीं, भाई, finally मैंने इससे golden carrots ले ली, वरना मुझे सही में लग रहा था, मैं माल जाओंगा, ऐसे मचलियों को मार की भी काम चला सकता था, लेकिन भाई, वावा के शौक है हमारे, अच्छा, देखा मैंने अपना world कैसे खतम होने स बचाया, इतनी महनत मैं कलता रहता हूं वैसे, ठीक है, तो कैस अभी मैं आगे अपने शौकर फार्म पर थोड़ी सा एफ के होने के लिए, क्योंकि जो मेरा raid फार्म था, वहां के सारे शौकर्स खतम हो गयते, इसलिए जो चैस्टे थे उसके अंदर नर्बर एमिरेट्स आ आने लगे थे, तो अभी मुझे पहुत सारे और शौकर बॉक्स चीए, तो अभी यहां पर थोड़ी दिर के लिए एफ के हो लेता हूं, भाई यह वाला फार्म लिटरली कितने अच्छे तरीके से काम काता है, सारे जरूद पूरी कर देता हूं शौकर्स की, तो अब अच्छे भी अभी एमरेल्ड्स आया है, वो इनफ नहीं होंगे, मेरा कासल बनाने के लिए, तो किस फानली मैं इस वाले फार्म पर बहुत देर से अफ के था, शायद साथ से आठ गंडे के बीच में कुछ एफ के था, और मेरे एक्सपी देख सकते हूं कि उत्ता जाद हो और अब जश्च चेक करने कि सारे एमरेल्ड्स आगे मेरे पास, भाई लेटरली देखो सारी चेश्ट एक दम फोलो रखें शेलकर बॉक्स से, सभी में ये वाला फाम बहुत जाद अच्छा काम करता है, तो अभी टाइम है सारे एमरेल्ड्स को एमरेल्ड के ब्लोक्स में क आप अजिसमें लेटरली बहुत जादा दिमाख होने वाला हा है लेकिन चलो अब ही सारे एमरेल्ड्स को गनवरें रित्ली को आपशित ऑटरेता है है सारे भरे होई है एमरेड के ब्लोक्स से और यहां पर जित्ते भी शेलकर ब्लोक्स से यह सब ले जाने मुझे अपने पेस पर है तो जल्दी से इनको तोड़ लेता हूं और डाल देता हूं एंडर चेस्ट के अंदर तो किस फाइनली मैं दुबारा से आगे हैं अपने बेस प ब्लोक्स रखे तो यह भी काम आ जाएंगे इनसे भी दो तिन शेलकर बॉक्स तो मिली जाएंगे तो किस फाइनली मैं दुबारा से अपने रेड फार्म पर और देखो जैसा कि मैंने बोलाता है यहां पर मैं कुछ 10 के अरांट अपने शेलकर बॉक्स बूल गया तो जल्द तो किसमें कुछ और पांचे शेलकर बॉक्स आगे दुबारा से तो चलो मैं दुबारा से इंको कनवर्ट कर देता हूं और भाई लिटरली मां खराब होने वाला इस वाले प्रोसेस में तो अकल तुम लोग ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे लाता हूं इस वाली चेस्ट में और अभी तक अराउंड मैंने हंड्रेड से भी जादा शेलकर बॉक्स कलेक्ट कर लिए जो के पूरे भरे हैं एमराइड के ब्लोक्स से तो अगर मैं अभी हिसाब लगा हूं तो एक शेलकर बॉक्स के अंदर अराउंड हम सत्रह सो से अठा करने वाले अपने कासल में तो कस फाइली जो सबसे में चीज थी वो तो मैंने कलेक्ट कर ले अप टाइम है बागी बच्ची कुछी चीज़ोंगा तो सबसे पहले मैं कलेक्ट कर लेता हूं अब स्प्रूस के प्लैंक्स जिससे मैं ज्यादा तरे फ्लोर वगेरा ही कवर करन तो चलो मैं लग जाता हूं इस काम में भी किये तो 4000 ब्लोक जहां से मुझे अराउंड 8 से 10,000 की बीच में कुछ ब्लोक मिल गएते बट इस कर दो झाल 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 तो मैने यहाउप्हे रखंटे सार हों, नित्रव कि अच्टो सपर इक आदा हुँए हैं तो मैंने यहाउपर रखंदे इस सारी शेलक्र बोक्सÓ asleep द्रींड भर होई है उस काशल को बनाने इक लिए और बस सामानी कलेक्ट कहने में मुझे 40 आर्स से भी ज्यादा का टाइम लग गया है और अभी कासल को तो बनाने में और ज्यादा दिक्कत आने वाली है अपन को तो देखो इसी वाली जगह पर मैं कासल बनाने वाला हूं मैंने पूरी जगह को प्लेन तो कर दिया और अब टाइम है कासल बनाने का तो कासल बनाने के लिए मैं यूज करने वाला हूं लाइट मैटे का मोड को जो हमारी हेल्प करता है यह बताने हो कौन सा ब्लॉक किस जगह पर लगाना है यह कोई क्रेटिव वाला मोड नहीं है इसल झाल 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 झाल झाल तो पूरे 25 गंटे से भी जादा बिल्ड करने के बाद फाइनली मैंने अपना कासल बना की एकदम रैडिक लिया और लिटरली देखो भाई किता जादा यूज कासल है स्टार्टिंग मैंने सोचा था कि मैं बनाऊगा तो मैंने निसोचा का बाई इतना बड़ा होने वाला कासल बट अभी देखो कितना जादा मस्त लग रहा है अपना कासल और पिलेजर टावर की कंपेरिजन में देखो भाई कितना जाइंट है अपना कासल और सही में इसको अपने वर्ड में देखने में बहुत जादा मज़ा आ रहा है और हाँ इस castle को बनाने के लिए जितना मैंने सावन कलेक्ट किया तो उसमें से काफ़ सारा भी बच गया है जो कि इस castle में यूज निवा है जो कि इस दो जादा रहा है